दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और मैं आज आप सभी के लिए बहुत सारे अपडेट्स लेके आ चुका हूं। और आज की वीडियो के अंदर हम हाइलाइट्स को कवर नहीं करेंगे, यहाँ पे आपको बहुत सारे नई नई चीज़ें पता लगने वाली है और सारी चीज़ें आप सभी के लिए सरप्राइजेस है। तो वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखना, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आएगी। चलो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, हमारे फर्स्ट अपडेट के अंदर आप सभी देखते हो किस तरीके से इंटरनेशनल लेवल पर pi network के प्रमोशंस एंड एडवर्टाइजमेंट्स हो रहे हैं, मीटिंग एंड कॉन्फ्रेंसेस हो रहे हैं और ऐसा एक स्पेसिफिक लोकेशन के अंदर नहीं हो रहा, बहुत सारी डिफरेंट लोकेशंस के अंदर हमें ये सब चीज़ें देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे लिखा गया है Pi is a digital currency accepting in more than 230 countries. अभी के टाइम में 230 कंट्रीज़ के अंदर pi network को एक तरीके से माइन किया जा रहा है। वहाँ पे हर एक कंट्री के अंदर आपको pi network के पाइनर्स देखने को मिलते हैं और हर एक लोकेशन के अंदर कोई ना कोई कंट्री के अंदर आपको pi network के प्रमोशंस एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पे pi network को सपोर्ट किया जाता है। pi network का जो जीसीवी वैल्यूएशन है उस चीज़ को सपोर्ट किया जाता है और बार्टर सिस्टम हमें देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। यहाँ पे बात की जा रही है pi network के ऑफिशियल लॉन्चिंग के बारे में। यहाँ पे लिखा गया है do you want open mainnet June 28 2024। क्या आप सभी को जून 28 को pi network की ऑफिशियल लॉन्चिंग चाहिए कि नहीं चाहिए? तो इसका रिप्लाई आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। अभी बहुत ज़्यादा बातें चल रही है इस चीज़ को लेके, बट यहाँ पे मैं एक साफ साफ चीज़ें क्लियर कर दूँ। पाइको टीम ने तीन कंडीशंस रखी है, अगर वो तीन कंडीशंस कंप्लीट होगी तभी आप सभी को pi network की ऑफिशियल लॉन्चिंग देखने को मिलेगी। बट बाय the way आपको इसका आंसर करना है, क्या आपको अभी चाहिए या आपको थोड़ा और अभी रुकना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों की अभी केवाईसी कंप्लीट नहीं है, तो उनका क्या इस चीज़ पे अपना माइंड सेटअप है वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ जो कि इंडोनेशिया की तरफ से आ चुका है। इंडोनेशिया के अंदर मार्केट स्टार्ट हो चुकी है pi network के प्रॉपर नेम से, और यहाँ पे आप देखोगे वेजिटेबल्स को सेल किया जा रहा है, जो भी नेसेसरी आइटम्स होते हैं उसको टारगेट किया जा रहा है, जो एक्सपेंसिव आइटम्स होते हैं उसको भी देखा जा रहा है। मतलब pi coin के बिहाफ पे आप अभी के टाइम में बहुत सारी चीज़ों को ईजिली बाय कर सकते हो और ये अभी ऑनगोइंग प्रोसेस के अंदर चल रहा है, जबकि pi network की ऑफिशियल लॉन्चिंग नहीं हुई है। और यहाँ पे जो भी अलग-अलग कंट्री के पायनियर्स हैं, जो रियल पायनियर्स हैं, जो pi network को माइन कर रहे हैं, वही pi network के प्रमोशंस वगैरह कर रहे हैं। इसी वजह से आप इसकी जो फ़ैन फॉलोइंग है डेली बेसिस पे देखोगे किस तरीके से तेज़ी से बढ़ती जा रही है। और यहाँ पे एक और फुटेज आ चुकी है जहाँ पे हमें और भी डिफरेंट आइटम्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जिसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स होते हैं, कार्स की बाइंग एंड सेलिंग होती है, pi network के ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म आप सभी देख पाते हो, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें अपडेट की जा रही है। और अभी पीसीएम के रिगार्डिंग बहुत सारी चीज़ें अपडेट हो चुकी है, रोड मैप के रिलेटेड या फ्यूचर में क्या-क्या चीज़ें होने वाली, सब कुछ आपको अभी पता लगने वाला है। अभी आप ये चीज़ें देख लो। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ जो कि ऑफिशियली pi network की तरफ से आ चुका है। और यहाँ पे Web three and blockchain की बात की जा रही है। किसी भी क्रिप्टो करेंसी के लिए BLOCKCHAIN बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो डिसेंट्रलाइज होती है BLOCKCHAIN पे परफॉर्म की जाती है। और अभी जो वेब थ्री है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी जो आप एप्लीकेशंस वगैरह यूज़ करते हो ये सारी वेब टू पे काउंट की जाती है। फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया। और अभी जो डिसेंट्रलाइज है इसके अंदर क्रिप्टो करेंसीज आती है, ये जो फास्ट ट्रांजेक्शन्स करते हैं या जो भी आपको यहाँ पे एडवांस सर्विसेज देखने को मिल जाती है वो सारी वेब थ्री के रिलेटेड है। और pi network इस चीज़ के रिगार्डिंग बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और यहाँ पे लिखा भी गया है web three app development is accessible on Pi developers to varying skill levels. तो यहाँ पे अलग अलग स्किल लेवल के हिसाब से चीज़ों को इम्प्रूव किया जा रहा है, मतलब आपको हर टाइप की कैटेगरी की एप्लीकेशंस देखने को मिलेंगी, जैसे कि आपको फाइनेंस की चाहिए, एंटरटेनमेंट की चाहिए, न्यूज़ की चाहिए या अदर किसी चीज़ की चाहिए, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। Making the Pi Hackathon perfect for showcasing your creativity for a chance to win ten thousand Pi. यहाँ पे डेवलपर्स के पास बहुत अच्छा खासा मौका है, मतलब कि पाइनियर्स अपना ओपिनियन देंगे कि हमें इस टाइप की एप्लीकेशन चाहिए। मान के चलो आपको फाइनेंस के रिगार्डिंग कोई एप्लीकेशन चाहिए पी टू पी के रिलेटेड, ठीक है, तो अगर मोस्टली लोग उस चीज़ को लाइक करते हैं तो डेवलपर्स उस चीज़ को क्रिएट करेंगे, क्योंकि वही चीज़ बनाई जाएगी जो यूज़र को चाहिए और जिस पर ज़्यादा वोटिंग आएगी, ठीक है, उसको डेवलपर्स क्रिएट करेंगे। और जैसा आपकी एक्सेप्टेशंस थी वैसा अगर एप्लीकेशन क्रिएट होता है तो उस डेवलपर को, मतलब अलग-अलग डेवलपर्स बनाएंगे और जिसमें से सबसे बेस्ट जो निकलेगा उसको अवार्ड दिया जाएगा, ठीक है, और वो एप्लीकेशन मार्केट के अंदर उतारी जाएगी। हम दोस्तों बात करते हैं pi network की केवाईसी के बारे में कि अभी हाल फिलहाल के अंदर क्या चल रहा है, किस हिसाब से स्पीड है। तो यहाँ पे स्क्रीन पे आप देखोगे लिखा गया I pass Pi KYC in fourteen minutes. चौदह मिनट के अंदर, ओनली चौदह मिनट के अंदर केवाईसी कंप्लीट हो चुकी है pi network की, एक पाइनियर की। और ऐसा एक पाइनियर के साथ नहीं हो रहा, बहुत सारे डिफरेंट पाइनियर्स के साथ हो रहा है जो कि अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर है। किसी का तीन मिनट के अंदर, किसी का चार मिनट के अंदर, किसी का आधे एक घंटे के अंदर केवाईसी वेरीफाई हो जा रहा है अगर वो सही तरीके से फॉर्म को फिल कर रहे हैं। अगर कोई पाइनियर गलत तरीके से फॉर्म को फिल कर रहा है, डॉक्यूमेंट सही से अपलोड नहीं कर रहा, रिलीजन में गलती कर रहा है, नेम की स्पेलिंग में गलती कर रहा है, तो आप सभी का जो अकाउंट है कहीं ना कहीं एक तरीके से स्टक हो सकता है। और ऐसा एक पाइनियर के साथ नहीं हो रहा, बहुत सारे पाइनियर के साथ ये चीज़ें हमें देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे लिखा गया है to all those who have not yet had KYC और have had their KYC suspended, please leave a comment below. बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनकी केवाईसी अभी तक नहीं हुई, सस्पेंड हो रखी है। उसके पीछे रीज़न यही है कि नेम की या डॉक्यूमेंट्स वगैरह की कोई ना कोई उन्होंने गलती कर रखी है अपलोड या फॉर्म फिलिंग भरते टाइम। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, अगर आपने गलती कर दी है, वापस आपके पास रीसबमिट का बटन आता है तो आपको वापस गलती नहीं करनी, आपको सही तरीके से फॉर्म को फिल करना है। एक सौ दो बार आप चेक कर लो और आपका हंड्रेड परसेंट इस तरीके से वेरीफाई होके आ जाएगा। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि पाइचन ग्लोबल की तरफ से आ चुका है। और अभी रिसेंटली ये बात कर रहे थे रोड मैप रिलीज़ करने के बारे में और फाइनली इनका रोड मैप आ चुका है। यहाँ पे लिखा गया है पाइचन ग्लोबल इकोसिस्टम रोड मैप। यहाँ पे दो जगह पे बेसिकली इसको कैटेगराइज किया गया है, पहला है Q1 और सेकंड है Q2, ठीक है। 2024 Q1 की बात की जा रही है, इसके अंदर बताया जा रहा है PCM वॉलेट लॉन्च के बारे में, जिसमें आप सभी को एक नेक्स्ट लेवल का एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। और उसके साथ यहाँ पे सेटअप नॉन कस्टोडियल कीलेस देखने को मिलेगा और यहाँ पे वेब थ्री पे काम करेगा, ठीक है। और वेब थ्री को pi network बहुत ही एक तरीके से स्पेशली टारगेट कर रहा है और इसके बहुत सारे फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर आपको इसके इवेंट्स वगैरह भी देखने को मिल जाते हैं। और सेकंड पॉइंट है यहाँ पे PCM testnet. PCM testnet के अंदर बताया जा रहा है कि आप सभी के लिए रजिस्ट्रेशन दिया जाएगा, जिसमें कि आप सभी को 3.14 PCM testnet मिलने वाला है, ठीक है, जो कि आपके एक्सपीरियंस को, जो पेमेंट एक्सपीरियंस है उसको बेहतर करेगा। और यहाँ पे गैस फ़ी पेड की जाएगी जो कि PCA MT के हिसाब से होने वाला है। और जो नेक्स्ट पॉइंट है, मल्टीपल लैंग्वेजेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, 19 से ज़्यादा आपको लैंग्वेजेस देखने को मिलेगी। जिस भी लैंग्वेजेस के अंदर आप कंफर्टेबल हो, जो भी आपकी कंट्री की लैंग्वेज है उसके अंदर आप इस चीज़ को परफॉर्म कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट है डिवाइस मैनेजमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है, जिसके हिसाब से आपको लॉगिन वगैरह करना है तो आप इजीली कर पाओगे, जैसे कि ईमेल वेरिफिकेशन वगैरह होती है या अदर अकाउंट सिक्योरिटीज़ होती है, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे देख पाओगे। अगला पॉइंट है मर्जिंग अकाउंट्स, यहाँ पे आप देख पाओगे आप अपने अकाउंट को मर्ज कर पाओगे। इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा Pi balances and PCM points from Pi chain mall, Pi NFT art, Pi find and Pi snake accounts will merge into PCM wallet. जो भी चीज़ों की मैंने यहाँ पे बात करी है, पाई एनएफटी जो कि नॉन फंजिबल टोकन्स है, पाई चैन मॉल जो कि pi network का ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, पाई फाइंड करके, पाई स्नेक करके, ये सारी चीज़ें बेसिकली PCM वॉलेट के अंदर ईजिली मर्ज हो जाएंगी। उसके बाद है इन्विटेशन रिवॉर्ड सिस्टम, जितने भी लोगों को आप बेसिकली इन्वाइट करोगे उस हिसाब से आपको यहाँ पे रिवॉर्ड्स देखने को मिलेंगे। और उसके बाद है Pi deposit withdrawal and transfer, यहाँ पे आप कितना बेसिकली डिपॉजिट कर पाते हो, विड्रॉल कितना कर पाते हो, ट्रांसफ़र कितना कर पाते हो, ये सारी चीज़ों की बात की जाएगी। और यहाँ पे क्यूआर कोड के थ्रू आप पेमेंट्स कर पाओगे, मतलब जो भी चीज़ें आप ट्रांसफ़र कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद है ऐप वर्जन लॉन्च, आपको यहाँ पे इसका एप्लीकेशन भी देखने को मिलेगा दोनों के लिए, मतलब जो एंड्रॉयड यूज़र्स हैं या जो iOS यूज़र्स हैं दोनों के लिए देखने को मिलेगा। 2024 Q2 के अंदर आपको क्या चीज़ देखने को मिलेगी, फर्स्ट है PiChain global new official website, आपको नई एक ऑफिशियल वेबसाइट देखने को इसकी मिल जाएगी, जिस तरीके से आपको pi network की देखने को मिलती है जो कि माइन पाई डॉट कॉम करके है, ठीक है। उसके बाद है वाइट पेपर एंड टोकनॉमिक्स देखने को मिलेगा। वाइट पेपर के अंदर बहुत सारी जो टेक्निकल चीज़ें हैं, क्या क्या होने वाला है, क्या क्या इसकी लीगैलिटी है, कितना ट्रस्टवर्दी है, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे प्रॉपर डिटेल में डिस्क्रिप्शन में बता दिया जाएगा। ये जो प्रोजेक्ट है किस चीज़ पे काम कर रहा है, जो कि pi network का ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, इसके अंदर आपको फ्यूचर में क्या क्या चीज़ें और अच्छे तरीके से एनहेंस होती हुई देखने को मिलने वाली है। उसके बाद है announcement of PiChain global DAO plan. यहाँ पे डाओ प्लान की बात की जा रही है जो कि पीसीएम माइक्रो कम्युनिटीज़ की बात की जा रही है, जहाँ पे आपको और भी जो क्रिप्टोज़ के अंदर नई नई चीज़ें हैं वो सब यहाँ पे देखने को मिलते हैं। पेमेंट विद पाई बैलेंसेस, आपका जो पेमेंट होगी वो पाई बैलेंसेस के थ्रू ही आप इसकी पेमेंट कर पाओगे, मतलब आपको कोई और चीज़ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और pi network का भी बेसिकली यही मोटिव है कि हम इंटरनेशनल लेवल पे जाएँ और हमारा जो pi coin है हर एक कंट्री के अंदर डायरेक्टली एक्सेप्टेबल हो। इसी वजह से आप इसके यूज़र्स भी देखते हो कि हर एक कंट्री से हैं। अगर आप अपने फ्रेंड को यूएसए के अंदर है वो पाई को माइन कर रहा है, आप उसको बोलोगे कि मैं आपको इतने pi coin सेंड करूँ तो ईजिली वो एक्सेप्ट कर लेगा, क्योंकि वो इस चीज़ पे बिलीव करता है। और जब ये ऑफिशियली लॉन्च हो जाएगा और ये एक अच्छे तरीके से मतलब वर्क करना चालू कर देगा, अच्छा पोटेंशियल दिखाना चालू कर देगा, जो चीज़ ये बताता है एनएफटी को लेके या अदर टेक्निकल चीज़ों को लेके, जिस वजह से ये pi network बहुत आगे जा सकता है। अगर इस तरीके से सब चीज़ें अच्छी रहती हैं तो ये हर एक बंदा यूज़ करना शुरू कर देगा, क्योंकि यहाँ पे पेमेंट्स की बात की जा रही है जो कि इंटरनेशनल पेमेंट्स आपको पता है कितनी ज़्यादा एक तरीके से अच्छे खासे चार्जेस लेती है और इसमें प्रोसेस में टाइम भी कितना लगता है। बट यहाँ पे सारी चीज़ें एक तरीके से बहुत स्मूथ होने वाली है। और यहाँ पे बताया जा रहा है new PCM sign in mining system, आपको यहाँ पे माइनिंग का भी देखने को मिलने वाला है, ठीक है, जो कि ट्वेंटी फोर आवर्स के आसपास होगा। और उसके साथ PCM token contract development on mainnet, ठीक है, तो यहाँ पे और भी नई नई चीज़ें होंगी जो आपको टाइम टाइम पता चल जाएगी। और ये सब चीज़ें टीबीए के अंदर है। और इसके अंदर आपको पीसीएम स्टेकिंग भी देखने को मिलेगा, जितने टाइम ड्यूरेशन के लिए आप करोगे। पीसीएम लिस्टिंग ऑन एक्सचेंजेस, जो पीसीएम है वो भी आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा डिफरेंट एक्सचेंजेस के ऊपर, ठीक है, जो भी टॉप के एक्सचेंजेस है या pi network अपने खुद के भी एक्सचेंजेस मार्केट के अंदर लाएगा। पीसीएम टोकन मैनेज माइग्रेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। I hope so कि आपको ये प्रॉपर जो इकोसिस्टम पाई चेन मॉल का है, ये जो रोड मैप किस तरीके से दो हज़ार चौबीस के अंदर काम करने वाला है, क्यू वन क्यू टू जो दोनों है, वो I hope so आपको स्टेप बाय स्टेप प्रॉपर समझ में आ गया होगा। अब ये चीज़ें जो इन्होंने बताई है अब ये इंप्लीमेंट होना चालू हो जाएंगी। एंड गाइस अब हम बात करते हैं pi network के पेमेंट नेटवर्क कमीशन कॉस्ट के बारे में, जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि ये चीज़ अगर सही तरीके से इंप्लीमेंट होती है, जो चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही है, तो pi network को बीट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा और pi network एक फ्यूचरिस्टिक क्रिप्टो करेंसी बन जाएगी, जिस तरीके से अभी आपको बिटकॉइन देखने को मिलता है। और धीरे धीरे करके आप सभी को पता है जो पेमेंट का मेथड है वो भी बहुत ड्रास्टिकली चेंज हो रहा है। पहले हम फिएट करेंसीज़ को यूज़ करा करते थे, अब हम मैक्सिमम चीज़ों के लिए ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स पे बिलीव करते हैं, क्योंकि ये बहुत हमें सिंपल देखने को मिलता है। और यहाँ पे बताया जा रहा है अगर अभी आप मास्टर कार्ड या वीज़ा यूज़ करते हो तो आप सभी को तीन परसेंट के आसपास का कमीशन कॉस्ट देखने को मिल जाता है, ठीक है, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है। अगर आप एक लाख मतलब एक तरीके से पेमेंट कर रहे हो तो उसमें आपको तीन हज़ार के आसपास का देखने को मिलता है। उसी हिसाब से अगर आप वन सी आर का कर रहे हो तो उसमें आप पता है कितना बड़ा अमाउंट चले जाता है। तो कहीं ना कहीं आप यहाँ पे एक चीज़ देख रहे हो, जो बिजनेसमैन है, जो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, जो नॉर्मल ट्रांजैक्शंस भी कर रहे हैं एक अमाउंट की, तब भी अच्छा खासा यहाँ पे एक तो बैंक चार्जेस भी है, ठीक है। अगर आप प्रोडक्ट सेंड कर रहे हो तो कस्टम ड्यूटीज़ भी आपको देखने को मिलती है, ठीक है। नॉर्मल ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो फॉरेक्स ट्रांजैक्शन चार्जेस भी देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे जो ड्यूरेशन होती है दो से तीन दिन की होती है, जो कि मिनिमम होती है। अगर हॉलीडेज़ होते हैं तो ड्यूरेशन जो है बढ़ जाती है, ठीक है।
ये सब चीज़ें होती हैं और इस प्रोसेस में थोड़ा टाइम भी लगता है, ठीक है। और यहाँ पे बताया जा रहा है अगर आप पाई को यूज़ करोगे तो आपका पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट आपको देखने को मिलेगा, जो कि बिल्कुल ना के बराबर है या बहुत ही चीपेस्ट है अगर आप अदर से कंपेयर करोगे। अगर ये चीज़ जो यहाँ पे बताई जा रही है अगर ये हंड्रेड परसेंट इसी तरीके से सक्सेसफुल हो जाती है तो आप सभी को pi network एक फ्यूचरिस्टिक क्रिप्टो करेंसी देखने को मिल जाएगा, क्योंकि कोई भी बंदा किसी चीज़ को तभी यूज़ करता है जब उसको वहाँ से बेनिफिट देखने को मिल जाता है, ठीक है। ये फंडा है सिंपल किसी भी चीज़ को चलने के लिए। तो दोस्तों अभी के लिए बेसिकली इतना ही था। I hope आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।